Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा, डिटेल में मैं डिस्कस करूंगा और सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, bank clerk and bank PO exams के लिए ये क्वेश्चंस हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे। यदि ये वीडियो क्लास आप एंड तक देखते हैं तो ओवरऑल बहुत ज़्यादा इंग्लिश सेक्शन में आप इंप्रूव कर पाएंगे, क्योंकि इन क्वेश्चंस के थ्रू आपका sentence improvement, spotting error, fill in the blanks और क्लोज टेस्ट भी आपका तैयार होगा। तो इसलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस पूरे वीडियो क्लास को आप एंड तक देखें और सारे जो tricks मैं आपको बताता हूं, जो लॉजिकल रीजनिंग मैं आपको समझाता हूं, उसको आप समझने की कोशिश करें, तभी आपको बैंकिंग एग्जाम में श्योर सक्सेस मिलेगी। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये है डायरेक्शन पाथ और यहाँ पर ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस पूरे सेंटेंस में एक पार्ट को यहाँ पर बोल्ड किया गया है। इस बोल्ड पार्ट को आपको रिप्लेस करना है। यदि आपको लगता है कि ये पार्ट इनकरेक्ट है ग्रामेटिकली या कंटेक्चुअली, तो आपको इसको इसके करेक्ट जो वर्जन है उससे आपको रिप्लेस करना है और वही इसमें आपका आंसर होगा। तो आप चाहें तो पहले इस क्वेश्चन को ट्राई करें और इसका आंसर आप निकालने की कोशिश करें, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपको कॉन्फिडेंस की ही सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है बैंकिंग एग्जाम्स में। देखिए, इस क्वेश्चन को मैं पढ़ता हूं और डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। India lent a helpful handshake to Nepal by giving them 2.1 billion Nepalese rupees for the reconstruction of houses flattened in the 2015 earthquake. क्या मतलब है कि इसका मतलब ये है कि 2015 में नेपाल में जो अर्थक्वेक आया था वहां पर कुछ हाउसेस फ्लैटेंड हो गए थे, डैमेज हो गए थे, गिर गए थे। तो उनके रिकंस्ट्रक्शन के लिए इंडिया ने नेपाल को कितना पैसा दिया है? 2.1 बिलियन नेपालीज रुपीस दिया है उसके रिकंस्ट्रक्शन के लिए। और यहां पर एक वर्ड आया है लैंड। एक्चुअली ये लैंड जो होता है उसका ये उसका ये सेकंड और थर्ड फॉर्म है, ये सेकंड फॉर्म है एक्चुअली, क्योंकि इसमें पास्ट टेंस की बात हो रही है कि इंडिया ने ऐसा करके बहुत अच्छा काम किया। ठीक है, Nepal by giving them, India lent a helpful handshake to Nepal. ठीक है, इंडिया ने नेपाल की मदद की, ये इसमें बात हो रही है। लैंड का मतलब होता है उधार देना और बोरो का मतलब होता है उधार लेना। तो लैंड जो वर्ब है यहां पर ये सही है, लेकिन ये जो फ्रेज है हेल्पफुल हेल्पफुल हैंडशेक, ये गलत है। सही फ्रेज क्या होता है? सही होता है हेल्पिंग हैंड, हेल्पिंग हैंड। <clears throat> अब यहां पर देखिए हेल्पिंग हैंड किसमें दिया है? India lent a helping hand. ठीक है, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। यहां पर देखिए हेल्पिंग हैंडशेक ये गलत है, हेल्पफुल हैंड ये गलत है, हेल्पिंग हैंड सही होता है। हेल्पिंग हैंड यहां पर है लेकिन यहां पर लैंडिंग दिया है, लैंडिंग हम नहीं लगा सकते यहां पर। तो इस तरीके से आपको लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई करके सही आंसर तक आपको पहुंचना है। I hope आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन और इस क्वेश्चन को आप ट्राई करें। ऑप्शंस आपके सामने हैं, इस क्वेश्चन को आप ट्राई करें, बताएं इसका सही आंसर क्या है। इस तरीके से आप एक इसको एक मॉक टेस्ट की तरह भी कर सकते हैं। ठीक है, यहां पर देखिए, one has to elbow one's way through the crowd in order to see the exquisite idol during Durga Puja in Kolkata. देखिए इस सेंटेंस का मतलब क्या है कि दुर्गा पूजा होती है कोलकाता में, वहां पर काफी सारी भीड़ होती है और वहां पर जो आइडॉल्स होती है, वहां पर जो मूर्तियां होती हैं, उनको देखने के लिए एक व्यक्ति को काफी जद्दोजहद करनी पड़ती है, काफी स्ट्रगल और एफर्ट उसमें लगाना पड़ता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जैसे आप, जैसे आप किसी ट्रेन में जब आप जाते हैं, बहुत भीड़ होती है ट्रेन में, ठीक है, तो आपको अंदर घुसने के लिए वहां पर बहुत बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, बहुत प्रयास करना पड़ता है। तो उसी को हम बोलते हैं एल्बो, एल्बो वंस। एक्चुअली यहां पर ओ एन ई आना चाहिए, यहां पर ये वंस नहीं आएगा, यहां पर होना चाहिए एल्बो वंस वे थ्रू। अब देखिए एल्बो ये वंस नहीं आएगा, इसमें वंस आएगा लेकिन इसमें वेज नहीं आएगा, क्योंकि वन क्या है कि सिंगुलर है, तो इसलिए वे हम बोलेंगे यहां पर, यहां पर वेज नहीं बोलेंगे। To elbow one's way through मतलब काफी जद्दोजहद करनी पड़ती है अंदर घुसने के लिए, अपनी सीट लेने के लिए। जैसे ट्रेन में जब आप जाते हैं बहुत सारी, बहुत भीड़ होती है, तो उसके लिए ये फ्रेज है to elbow one's way through, ठीक है। तो इसमें एक देखिए थ्रू आउट का भी एक ऑप्शन दिया है, to elbow one's way through, इसमें सी आपका सही आंसर होगा। टू एल्बो वंस इसमें नहीं आएगा, वंस वेज नहीं आएगा, वंस वे थ्रू आएगा, इसमें थ्रू आउट दिया है तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपका सी यहां पर इसमें आपका सही आंसर होगा। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को आपको करना होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, इस क्वेश्चन को आप करें और बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। Both the US and China are formidable world powers but India should side with the latter. क्या मतलब है सेंटेंस का? देखिए ये दो वर्ड मैंने पहले भी एक्सप्लेन किए थे, एक होता है later, L A T E R, जिसका मतलब होता है समय के हिसाब से बाद में, और एक होता है latter, L A double T E R, जिसका मतलब होता है the thing that is mention later, जो बाद में मेंशन की गई है। अब देखिए यहां पर एक्चुअली हम ये बोल रहे हैं कि both US and China are formidable world power. US and China दोनों ही फॉर्मिडेबल, फॉर्मिडेबल मतलब स्ट्रॉन्ग वर्ल्ड पावर है, लेकिन इंडिया को किसका साथ देना चाहिए? India should side with the latter. Latter मतलब चाइना, इसमें यूएस पहले है, चाइना इसमें बाद में दिया है, तो इसमें चाइना लेटर जो वर्ड है वो चाइना के लिए आएगा। तो पोजीशन की हम बात कर रहे हैं, हम समय की बात नहीं कर रहे कि पोजीशन के लिए कौन सा वर्ड बाद में है, ठीक है। तो चाइना इसमें बाद में है, तो इसलिए हम यहां पर ये जो वर्ड है लेटर, लेटर इसके स्थान पर आएगा इसमें latter. India should side with the latter, तो इसमें आपका सही आंसर होगा B. India should side along दिया है इसमें, इसमें साइड भी सिटिंग दिया है, साइड अलोंग दिया है, तो इसमें आपका बी आपका इसमें सही आंसर होगा। ठीक है, तो जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे इस तरह के क्वेश्चंस की, उतना ज्यादा कॉन्फिडेंस आपको आएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं और इस क्वेश्चन को पहले आप खुद करें, आपके सामने ऑप्शंस आ गए हैं, ऑप्शंस आप देख सकते हैं। It wouldn't be wise for India to go out America's verbal assurance unless it is supported by actions. क्या मतलब है इस सेंटेंस का? देखिए, मैं सभी स्टूडेंट से बोलता हूं कि बैंकिंग एग्जाम्स में आपको निकलना है या इवन आपको एसएससी एग्जाम में भी निकलना है, तो इंग्लिश सेक्शन यदि आपको स्ट्रॉन्ग करना है तो उसके लिए सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज, चीज है रीडिंग। आप रीडिंग करें रेगुलर बेसिस पर। यदि आप रीडिंग करते हैं तो काफी सारे सेंटेंसेस आपको सेंस के थ्रू ही आपको समझ में आ जाएगा कि इस सेंटेंस में क्या बोला जा रहा है। अब यहां पर देखिए, it won't be wise for India, India के लिए ये बुद्धिमत्तापूर्ण डिसीजन नहीं होगा। It won't be wise for India to go out America's verbal assurance. America ने जो शब्दों में कहा है उसको मानना इंडिया के लिए वाइज नहीं होगा जब तक कि वो कोई एक्शन ना करे। तो यहां पर वर्बल एश्योरेंस आ रहा है, तो वर्बल एश्योरेंस का मतलब है कि इस चीज को एक्सेप्ट करना, इस चीज से, इस चीज को फॉलो करना सही नहीं होगा। तो जो सही जो फ्रेज है वो होगा गो बाय। गो बाय का मतलब होता है गाइडेड बाय समथिंग, ठीक है। तो it wouldn't be wise for India to go by, इसमें गो इनटू दिया है जो कि गलत होगा, इसमें गो डाउन दिया है जो कि गलत होगा, इसमें गोइंग आउट दिया है, ठीक है। और टू के बाद वैसे भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो यहां पर ये गो भी सही है। तो बी इसमें आपका सही आंसर होगा। ये काफी अच्छा क्वेश्चन है और इसमें फ्रेजल वर्ब्स की नॉलेज आपको होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, और इस क्वेश्चन को आप करें, ऑप्शंस आपके सामने हैं, इस क्वेश्चन को आप करें और बताएं इसमें सही आंसर आपका क्या होगा। Amidst the gloom the functioning of the insolvency and bankruptcy code is cause for optimism. यानी ग्लूम, ग्लूम का मतलब होता है कि आ, एक, एक दुखी माहौल है, एक, एक डिसअपॉइंटिंग माहौल है, लेकिन इस दुखी या डिसअपॉइंटिंग माहौल के बीच में the functioning of the insolvency and bankruptcy code is cause for optimism. मतलब उसकी जो फंक्शनिंग है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड की वो अच्छी है, वो ऑप्टिमिज्म के लिए एक, एक रीजन है। तो यहां पर इस सेंटेंस में कोई गलती नहीं दिख रही है। देखिए फंक्शंस नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा, फंक्शंस नहीं होगा, फंक्शंस नहीं, इसमें आपका आंसर होगा, इसमें आपका आंसर होगा no correction required. The functioning of the insolvency and bankruptcy code, ये सही है सेंटेंस, ठीक है। तो मैं बार बार आपसे बोल रहा हूं कि आप ज्यादा से ज्यादा रीडिंग करें, रीडिंग से एक सेंस क्रिएट होगा इंग्लिश सेक्शन को समझने का, इंग्लिश लैंग्वेज को समझने का, और काफी सारे क्वेश्चंस आप केवल पढ़ते ही उसका आंसर बता देंगे कि यहां पर इसमें गलती है, उसके लिए आपको ग्रामर को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
अब ये देखिए, यहाँ पर आप देखिए the accumulated dust on the furnitures. देखिए फर्नीचर जो है ये अनकाउंटेबल नाउन है, इसमें हम एस नहीं लगाते हैं, यानी इसमें दो गलती लग रही है यहाँ पर, एक तो फर्नीचर्स ये गलत है और एक फैमिली चूंकि सिंगुलर है तो इसलिए वर इसमें हम नहीं लेंगे, ठीक है। अब आप ऑप्शन देखिए और ऑप्शन में से बताइए कि क्या इसमें आपका सही आंसर होगा। फर्नीचर्स हम नहीं लेंगे इसमें, फर्नीचर्स गलत है, फर्नीचर्स गलत है, फर्नीचर हम लेंगे आ, और इसमें फर्नीचर है लेकिन family, furniture indicated that the family was. इसमें सी देखिए सही आंसर है। इसमें देखिए फर्नीचर इंडिकेटिंग नहीं आएगा इसमें, क्योंकि ये पास्ट टेंस की हम बात कर रहे हैं इसलिए इसमें इंडिकेटिंग नहीं आएगा। द एक्यूमुलेटेड डस्ट मतलब फर्नीचर के ऊपर जो डस्ट इकट्ठी हो गई थी, एक्यूमुलेटेड मतलब इकट्ठी हो गई थी, इंडिकेटेड मतलब वो चीज फर्नीचर के ऊपर जो डस्ट थी वो इंडिकेट कर रही थी, indicated that the family were long gone मतलब वहां से फैमिली बहुत लंबे समय से जा चुकी थी। पास्ट टेंस है ये, ये बेसिकली एक पास्ट टेंस है, क्योंकि एक्यूमुलेटेड वर्ड भी हमें बता रहा है कि ये पास्ट टेंस है, इसलिए इंडिकेटेड यहां पर आएगा। तो इसमें सही जो ऑप्शन होगा furniture indicated that the family वो, सी इसमें आपका सही आंसर होगा। और यहां पर मैं अपने सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि मेरी अलग-अलग टॉपिक्स की सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, तो उनको आप टॉपिक वाइज आप जरूर देखें मेरी प्लेलिस्ट को, ठीक है। इनके लिंक्स मैं आपको दे दूंगा। यहां पर देखिए ये भी एक काफी अच्छा क्वेश्चन है और ऑप्शन आपके सामने आ गए हैं, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। It is essential for an entrepreneur to keep his cheek up upward despite failure and setbacks. मतलब एंटरप्रेन्योर जो बिजनेस करता है, जो, जो कोई नया स्टार्टअप शुरू करता है, उसके लिए ये जरूरी है कि वो अपने चीक को अपवर्ड रखे। ये एक्चुअली एक इडियम है और इसमें हम बोलते हैं, इसमें चीक वर्ड नहीं आता, इसमें चिन वर्ड आता है एक्चुअली, और चिन के साथ इसमें अपवर्ड नहीं आता, इसमें अपवर्ड आता है, ठीक है। To keep his chin up, तो चिन एक तो आता है और चिन के साथ अपवर्ड ना आते हुए अप आता है इसमें। ये जो सही फ्रेज है, to keep his chin up despite, despite मतलब इसके बावजूद, डिस्पाइट के बाद हम ऑफ नहीं लगाते तो ये तो वैसे भी गलत हो जाएगा, तो इसमें आएगा आपका सही आंसर होगा C, to keep his chin up. To keep his chin up का मतलब है कि अपने मोटिवेशन को ऊपर रखना, अपने मोराल को ऊपर रखना, कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी डिफिकल्टी आए तो भी डिमोटिवेट नहीं होना और अपने आप को चीयरफुल रखना। To keep his chin up का ये मतलब है, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। इस क्वेश्चन को पहले आप खुद करने का ट्राई करें और ऑप्शंस में से बताएं, ऑप्शंस आपके सामने आ गए हैं कि क्या सही होगा इसमें।
India being at enmity without China weakens not only the Asian economy but also the global economy as a whole. मतलब इंडिया का, देखिए एनिमिटी का मतलब क्या होता है, एनिमिटी विद होता है, विदाउट का तो कोई सेंस ही नहीं बनेगा इसमें। यदि इंडिया, इंडिया की जो पोजीशन है वो चाइना के साथ यदि, यदि दुश्मनी पूर्ण है तो ये क्या करेगा? यदि इंडिया का जो रिलेशन है चाइना के साथ दुश्मनी पूर्ण है, हॉस्टिलिटी है उसमें, तो ये वीकन करेगा। किसको वीकन करेगा? कमजोर करेगा। किसको करेगा? एशियन इकोनॉमी को भी और ग्लोबल इकोनॉमी को भी। तो इसलिए यहां पर India being at enmity with China, ठीक है, एनिमिटी विद चाइना होगा ये, being at enmity, being at enmity with China. हाँ, तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा? इसमें आपका सही आंसर होगा डी। ठीक है, एक कंट्री दूसरे कंट्री के साथ उसके फ्रेंडली रिलेशनशिप नहीं है, तभी तो उससे जो एशियन इकोनॉमी है वो एज ए होल वीकन होगी, स्ट्रांग थोड़ी होगी उससे इकोनॉमी। ठीक है, तो डी इसमें आपका सही आंसर है। देखिए इस समय बैंकिंग एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उसमें आपको रीडिंग स्किल्स आपकी चेक होती है, और रीडिंग स्किल्स के साथ साथ उसमें आपको कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज चेक होती है और आपका थोड़ा सा आईक्यू भी चेक होता है कि आप कॉमन सेंस को किस तरीके से अप्लाई करते हैं। तो ये सारी चीजें रीडिंग से एक्चुअली आती हैं। क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है, ऑप्शंस आपके सामने है, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। Hecklers generally hurt themselves and their party the most because they, देखिए इसमें प्रेजेंट सिंपल टेंस की बात हो रही है, इसमें एक फैक्ट की बात हो रही है कि हैकलर्स ऐसा करते हैं, तो शोड इसमें नहीं आएगा। ठीक है, both under a bad light, मतलब वो अपने आप को भी डिसअपॉइंट करते हैं और अपनी पार्टी को भी वो डिसअपॉइंट करते हैं हैकलर्स। तो यहां पर देखिए इसमें एक्चुअली सही फ्रेज होता है अंडर अ बैड लाइट नहीं होता, इसमें होता है show both in a bad light. ठीक है, मतलब कोई भी नेगेटिव एंटिटी है, कोई भी एंटी सोशल एलिमेंट है, वो अपने आप को और अपनी पार्टी को बैड लाइट में दिखाता है। Hecklers generally hurt themselves and their party the most because they show, because they show both in a bad light. ठीक है, तो ये इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने है और बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ये भी एक काफी अच्छा क्वेश्चन है। The ministry of finance must ascertain whether this is the best use of public money. Ministry of finance को ये असर्टेन करना चाहिए, ये निश्चित करना चाहिए कि ये जो यूज है मनी का, क्या ये सही है। असर्टेन के बाद हम दैट भी लगा सकते हैं और हम डब्ल्यू एच वर्ड भी लगा सकते हैं। असर्टेन ये वर्ब है एक्चुअली, और इसके बाद हम यहां पर डब्ल्यू एच वर्ड यानी वेदर भी लगा सकते हैं और दैट भी लगा सकते हैं। वेदर भी इसमें सही है। ठीक है, तो इसमें आंसर होगा आपका नो करेक्शन रिक्वायर्ड। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हैं। यदि ये वीडियो क्लास आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक आप जरूर करें और शेयर आप जरूर करें अपने सभी स्टूडेंट्स के साथ, अपने सभी ग्रुप्स में। और मेरी प्लेलिस्ट इनको आप जरूर देखें, इनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट है, इनको आप जरूर देखें, डेफिनेटली इनसे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.